आपके हां पंडीजी भी आते हैं और आप लोगों को लाज सरम नहीं लगता है कि साहब कहते हैं कि हम खाएंगे निगर जिनकी खा रहे हैं उनी के थाली में छेद करने का वो काम कर रहे हैं हिंदूत ऐसे ही नेताओं नहीं बरबाद करने का काम हैं अपने धर्म का अपने लोगों को पुजा करते थे अब पुजा के नाम पर जो कर रहे हैं अब इतनी बरबादियां कर दलीत का के सभी लोगों के पहले सेट बन गए हिंदू धर में जन्म है हमारा बस नहीं और फिर अब दलीत का राग ना आप रहे हैं दलीत आज भी वहीं के वहीं दलीत हैं लेकिन हम हिंदू घर मारके खा रहे हूं उसके साथ कभी बैटके खाएंगे वह खाना तो पूजा करेंगे तुम्हारा भी पर्ट्रिपनी करते ह हुद दलीत हो करके अपने दलीत समाज को गाली दे रहे हैं बंदे मात्रम बोलेंगे अजिसको दिक्कत है वह भारत छोड़े जितना हमारे नहीं है सभी दों के है अउजनी संफूर अपार्टी माजी जी को तो पहले यह होना चाहिए कि वह जहां है किस पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं ठीक है जिनकी खार हैं उनी के ठाली में छेथ करने का वह काम कर रहे हैं और पहला बात कि हिंदू ऐसे ही दलने वाला नहीं है और उनको पढ़े लिके हो करके इस तरह का अब्द सब्द का परियोग करना उनको सोभा नहीं देता है राजनीति क्योंकि वह ब्राह्मन का ही बोट लेकर के कोई नेता बना आया अस तक तुन सभी का भोट मिला है और इस तरह का सब्द करने वह खुद संस्कृति का प्रतीक है और हिंदु धर्म का जो विकास और प्रारद हुआ है इतनी बरी गहराई यह संस्कृतिली है यह इसमें ब्राह्मनों का मूल गहरा पैठ है और उन्होंने जो तुक्ष रूप से कहा है इतने परहली के होने के बाबजूद तो थोड़ा तरस आता है यह तो असोभनिये है और बहुत ही तुक्ष जैसे अग्यानी लोग किसी बात पर प्रतिक्रिया देते हैं ऐसा साधारन पुरुस के रूप में उन्होंने दिया है परचे उनसे यह उमीद नहीं थी इसा कुछ नहीं है मांजी जी का यह कहना बिल्कुल गलत है ऐसे पहले होती थी जो मतलब की लोग इन सब चीजों में विश्वास रखते थे कि नीची जाती के वो हैं तो उनको मतलब दबाया आता था बट अभी इस टाइम में अभी हमें स्टुडेंट है तो हमको ऐसा नह चीजाती के लोग दभाया दा था या फिर कुछ भी अभी तो ऐसा कुछ में नहीं देखते हैं तो अभी माजी जी जी उन्होंने बात का ब्राह्मार सुद्र शुद्र आदमी सब्द नहीं था इन लोग दलित का के सभी लोग को पहले सेट बन गए और फिर अप दलित का र खाना नहीं खाएंगे स्रीराम बोलते और भोट लेने की समय दलित को बरगलाया जाना अब दली तब भरगलाने वाला डलीत वह नहीं रहा है अब लागत हिंदूत में क्योंकि दलीत नहीं दलीत कहा है समझ गया ना ब्राह्मण शिर्ष्ट जो पढ़ेगा लिखेगा जो ग्यान देगा वह ब्राह्मण है डलीत कौन है डलीत हम्हारी सोच में ही डलीत अपने आपको समझ ले तो वह डलीत था है इसलिए तो मैंने कह रहा है कि वो खुद दलीत हो करके अपने दलीत समाज को गाली दे रहे हैं ब्रामन कौन नहीं है अगर एक दलीत रविदास जी देखिए वो दलीत है तो क्या उनको पूजा नहीं जा रहा है ऐसे लोग ही दलीत समाज को बदनाम करने में लगे हुए और दलीतों को बरगलाने की जुरुत नहीं है दलीत जान चुके हैं जाग चुके हैं और दलीत हमेशा से जाग इसी तरह के नेता दलीत को परकाते हैं भोट बैंक ले ले लेते हैं सभी जातों का और दलीत को बोलते हैं तुम ठागा जा रहा है तुम दलीत हो अपने घर में कि त्यो nell को इतना भो रहें तो जैस्री राम बोलेंघार ब्राममन को ही गाली प्राममन का मतलब होता है जो हमें ग्यान दे च्छात्रिये का मतलब जो हमारी रक्षा करे वैसे का मतलब होता जो हम भोजन देने का काम करें और दलित नहीं है सेवक दिया गया था इन लोगों ने दलीत को ही दलीत बनाया है ऐसे नेताओं में दलीत मैं भी एक समात से हूँ और मैं कहना चाहूंगा कि आप जाग जाएगा दलीत और दलीत कभी क किसे का सुनने वाला नहीं है हम लोग जैस्रीराम है जैस्रीराम रहेंगे और भारत-मधा की जय बोलेंगे बंदे मातरम बोलेंगे अजीश को दिक्कष़ हो भारत खुरें राजनीती पर हम लोग बात नहीं करते हैं, हिंदुत्व का ही सवाल है, आज एक नेता आपके हिंदु होने पार और हिंदुत्व को लेकर ब्राम्हन पर सवाल कर रहा है बहुत तरह के लोग बहुत सारी बाते करते हैं, लेकिन हिंदु समझता है कि हमारे लिए क्या अच्छा है और जो इस तरह से बोलते हैं, उनको पहले अपनी आपको समझना चाहिए उनको एक बार जाके मंदिर में बैठना चाहिए, अपने आपको पहले समझ जगे उसके सकते हैं अंदुरुनी बात पर जाईए तो बहुत सारा बात निकलेगा कि नेता लोग अंदर तक में क्या-क्या करते हैं तो उनका बोलने का ये एक तरीका है अपना वो पब्लिक सिटी करें चाहे जो करें इस बारे में वो इनकी एक्षेरा है मानजी जी अपने आपको हिंदूतव हैं और हिंदूत को ही मानना चाहिए केवल ECST के भोट के लिए ये सब काम कर रहे हैं क्योंकि हम ECST को जोड़े रहे हैं लेकिन आज के समय में ECST सब लोग पढ़ा लिखा है हर समाज का बढ़ामन हो या कोई भी समाज का हो सब लोग नहीं आएगा और आज के समय में अपना भारत बहुत आगे बढ़ चुका है केवल अब हमारे देश में जात की राजनीतिक नहीं चलने हैं जो हिंदूत का बात करेगा वही देश पे राज करेगा और मांजी जी को यह तो माफी मांगना चाहिए अपने समास से और हर जाती है हिंदूस्तान में देख लिए तो 90% ब्रह्मान किसी ना किसी कहां पूजा कराता और खाना खाता है आपके एक आदमी कहने से हम उस बात को नहीं मानने वाले हैं पूरे 200 कंट्री नतमस्तक ब्रह्मनों के आगमें और आपकी क्या हमियत है इस हिंदूस्तान में आप खुद वास्तो जाएं यह माजी साहब अपने गिरबान में जाके और अपनी अस्तितु को पर हैं कि हम हैं कौन वास्तो बात में उसके बाद कुछ निशन लें ब्रह्मनों के बाड़े में कि नहीं खाना खाएं दौलित के लोग घड़ पे एक आदमी को देख लिए सुन लिए कि कौओ और इनार का कहानी सुना रहे हैं वास्तिक बाद आई ना कि फारवट के यहां कुणा है पानी नीव हैं पानी भरने ने दिया गया है जब कुगा फारवट के यहां खोदा गया कोई दलित खोदा कोई बरमन्तु जागा नहीं खोदा तो जब उनकी यहां था ही तो आप क्या कई से होए यह कहानी बना के और पूरी तरह से लपटे जा रहे हैं लपटे जाना है और दिशाहीं लोग को आप दिशाहाब मोड़ते मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिष्टे आते थे पर कोई न कोई अर्चन पढ़ जाती थी इसी वज़ा से मेरा पूरा परिवार बहुत परशान था बावा जी की दुआउं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर के बहु बने सभी समस्याओं का समधान गुरू खांजी अभी कॉल करें 9821707996